Hello friends, welcome back. Well, इस वीडियो में मैं डुमेन को मूफ करना बता रहा हूँ कि अगर हमने एक रिजिस्टरार से दूसरे रिजिस्टरार पे डुमेन को मूफ करना है तो हम वो कैसे कर सकते हैं? मेरे पास जो डुमेन है मेरा वो मेरे पास GoDaddy के मैंने बाइ किया हुआ था तो इसको मैं चेंज कर रहा हूं गूगल डुमेन्स पे तो हम कुछ स्टेप्स को फॉलो करेंगे जिससे हम अपने डुमेन को ट्रांसफर कर सकते हैं परस्ट हमने क्या करना है कि लाइक मुझे गूगल डुमेन पे ट्रांसफर करना है तो फस्ट मुझे गूगल को बताना पढ़ेगा कि मैंने कूण सा सथ दोमेन वहाँ पर ट्रांसफर करना चाहां मिश कुसको मुझे बताना पढ़ेगा कि ये डुमेन मेरा है For example, by default, अगर Windows मारी यह उपन होती है, तो मैंने मानलोग डुमेन मूफ करना है, पर्दी पतेल, लाई कि मेरा अपना डुमेन है, अब बेसिकली क्या है, यह डुमेन मेरा अपना है, मिन्स की इसकी अविलेबिल्टी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यह गोडैडी के पास पहले च रिजिस्टर्ड है, तो उसने क्या बताया, पर्दी पतेल.com is already registered, मिन्स आपको बताना पड़ेगा कि यह आपने डुमेन बाई नहीं करना है, इसको आपनी मूफ करना है, अपने लाईक इस डुमेन पर, ठीक है, यह देखिए, यहाँ पर हम चेक कर सकते हैं, उसको यह नही पर इसके क्लिक के लिए, ंट को नोट अवेलेबल बता रहा था, अब उसको गूगल को बताया, यह डुमेन मेरी ही है इसको वजस्ट मेने ट्रांसफर करना है तो उन्होंने क्या बता है go to your current register उन्होंने बता दे कि go daddy के पास यह पहले से registered है ठीक है basically यहीं से ट्रांसफर करना ही नहीं है अपनी डुमेन को for example आप अपनी डुमेन को किसी को बेचते हैं sell करते हैं तो यही steps follow होते हैं यह आप किसी से domain खरीते हैं तब भी same steps को ही steps follow होते हैं तो हमने क्या किया यहां पे go ready के पास like जो भी previous registrar है वहाँ पर basically क्या था जब भी हम कोई domain खरीते हैं तो वो domain by default lock करते था यह गलती से भी वो transfer ना हो किसी के पास तो हमें उस domain को unlock करना पड़े कर देखिए step 1 में बता रहा है वो पर्दीपतेल.com is locked to unlock go to your current registrar registrar के पास जाके हमने उस domain को unlock करना है after unlocking हमें एक authorization code मिलेगा वो code हमने यह पर एंटर करके continue करना है तो मैंने अपना go daddy का जो portal है इसको मैंने open कर लिया तो आज मैं यह वैसे दोनों domains को move करूंगा तो मैंने अभी पर्दीपतेल की बात कर रहा हूं तो इसको मैंने क्या क्या मैनेज में गया जो मेंपस domains थी domain section में manage में यहां पर इसने open कर दिया लाइक प्रदीपतेल बिसिकली एकस्पायर होने वाला था तो मैंने ख़चा इसको मैं मूफ कर देता हूं ओके यह देखिए domain lock on है तो इसको मुझे off करना है ओके देन यह भी request in progress है just few seconds में यह update हो जाता है तो मैं refresh करूंगा तो यह update हो जाएगा okay fine यह अब okay है off है अब मुझे क्या करना है यहां पर उसने क्या बता है step 1 क्या था कि हमने इसको unlock करना है unlock हम कर चुके है the next step is authorization code okay transfer domain away from code ID भी मैंने क्लिक किया okay continue with transfer okay your domain is unlocked उसने ही यह पर चेक कर दिया है click here to see the authorization code तो मैंने इसको just copy किया और मैंने इसको paste किया then continue okay मैंने सब सॉली यहां पर refresh करना पड़ेगा मुझे basically unlock हो गया था मगर इसने system ने वह चेक नहीं किया था the case is unlocked okay अब मैंने यह पर अपना code डाला and continue okay अब यह step हो चुका है means उसने उस code को set कर लिया अब क्या है कि web setting basically क्या है कि देखिए मेरे पास जो domain है वो मेरा go daddy पे था मगर जो मेरी website hosting है वो मेरी host get repay थी ठीक है अब यहां पर क्या हो रहा है कि मैं go daddy से अपनी domain को transfer कर रहा है Google के पास मगर hosting मेरी अभी भी as it is host get repay है ठीक है तो यह option दे रहा है कि like settings हमने कैसे रखनी है like अगर मैं name server keep my name server name server means जहां पे मेरी website hosted है keep my current name server and don't import any other settings first यह option आगी second क्या रहा है copy and let google manage my dns settings copy करेगा settings को और google उसमें कुछ changes करेगा like we found your website at pradiparate.com and यह two records we found your email यह define कर रहा है और three records है हम records यहां पे check कर सकते है कि जो जो उसने records ली होंगे ठीक है उसके basis पे यहां पर वो चीज like वो उसको as a copy कर लेगा ठीक है और google उसको अपने recording manage कर देगा google अपने like तो मैं इसको as it is recommend कर रहा हूं like की जो भी है तो google अपने आप manage करे okay तो मैंने just continue किया okay then next is when you transfer you retain all the time like current register and and extra जो भी हम पस time period बचा हूँ basically क्या है कि अगर मैं इस domain की बात करता हूं यह expire हो रहा था next month next month okay next month हो रहा था तो मतला वो time period plus additional one year means कि यह नहीं है कि आपने आज domain renew कर रहे है तो आज से वो one year count होगा first जो time period balance है and additional one year तो वो उसकी expiry में define हो जाएगा okay then यहां पर privacy protection on है auto renew on है to due 860 rupees तो मैं proceed to check out okay then यहां पर domain आ गया है like 860 plus taxes था taxes मेरा 154 तो में total cost यह पढ़ रहा है okay अगर आपको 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 प्रोमो कोड है आप एंटर कर सकते है otherwise normal simple buy कर सकते है तो मैं just buy कर रहा हूं fine means मेरा step हो चुका है अब transfer basically कि आप यह request जाएगी GoDaddy के पास GoDaddy के लाइक transfer request आई है यहां से तो GoDaddy आपको एक email करेगा email means कि एक confirmation होगा confirmation email कि confirm करेगा कि आप वो transfer को ok करना चाहते है deny करना चाहते है अगर वह से आप ok कर देंगे then आपकी domain यहां पे move हो जाएगी उसी time ठीक है तो अभी इसलिए pending status में आ रहा है तो कुछ time wait कीजिए then वह आपके email आ जाएगा तो आप उसको ok कर देना तब तक मैं अपनी दूसरी second domain को इसको भी transfer कर लेता हूं जैसे मिना आपको बदाया था कि मैं अपनी दोनों domain को transfer कर रहा हूं ok study warehouse.com ok इसको भी transfer कर रहा है तो मैं उसके recording फिर से my domain section में गया ok same step follow कर रहा हूं मैं अभी से इसको unlock कर लेता हूं fine देखिए वोई बिसाला है कि यह locked है तो मैं इसको refresh कर लेता हूं your domain is locked ok यह आपके unlock हो चुका है ok यह unlocked है अब मुझे same step follow करना है like manage DNS sorry transfer domain away from go ready okay then continue with transfer click here to see the authorization code then I need to paste here then continue okay same record continue कर रहां okay proceed with checkout then the payment fine and buy now basically basically मैंने अपना कार्ड यहां पे by default save कर रखा है तो वह automatically वहां से transactions मेरा deduct हो रहा है तो यह मैं सोच हो कि भी हुआ नहीं है just यहां भी step pending बता रहा है ठीक है okay okay then अब इसके बाद क्या करना है transfer section में मैं गया transfers out यह देखिए दोनों मेरे आ चुके है means की देखिए मुझे अभी hardly 5 minute हुए होंगे okay मुझे just यहां पे okay कर रहा हूं to complete the domain transfer accept transfer transfer out successful अब मैं यहां पे इसको refresh कर रहा हूं that's it यह देखिए मेरी domains पे study warehouse and पर्दी पतेल दोनों reflect कर रहा है means यह domain मेरी transfer हो चुकी है और hardly 10 minutes लगे होंगे पूरा process करने में like authorization code unlock then transfer confirmation and here process अगर आपका confirmation नहीं आता था maximum 20 minutes maximum minimum 20 days वो बोलते है 20 days sorry 20 minutes बोलते है maximum 5 to 7 days होते है मगर 10 minutes भी नहीं लगे होंगे okay hope so आपको information पसंद आएगी please मेरे चैनल को subscribe कर दीजिया thank you and have a next day कि अभी कर दंदिया जो ँगा से कर दो